नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एजी मस्ती में। दोस्तों, जो एनएससी का आने वाला एग्ज़ाम रहेगा उसमें सॉइल साइंस से भी क्वेश्चन आते रहते हैं। तो जो प्रमुख क्वेश्चन सॉइल साइंस के थे मैं वो आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, समझ में आए तभी चैनल को सब्सक्राइब में करें। लगे जानकारी ठीक ठाक है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जानते हैं सबसे पहले कि crop having the highest tolerance to boron is, मतलब बोलता है कि कौन सी फसल बोरान के प्रति हाईएस्ट मीन्स बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस है, टॉलरेंस है, तो वो कौन सी फसल है? तो आप बता सकते हो शुगर बीट, जिसको कि चुकंदर बोलते हैं। उसके बाद आता है insoluble, insoluble fraction of organic matter is humin. Humin इसमें क्या होता है, ऐसा ऑर्गेनिक मैटर में क्या होता है जो इनसॉल्युबल होता है फ्रैक्शन के फॉर्म में, तो वो होता है ह्यूमिन। उसके बाद आता है lowering of the BD of the soil indicator, मतलब जो बीडी का इंडिकेटर होता है, इंडिकेटर होता है जो बीडी को रिप्रेजेंट करता है वो कौन सा होता है, तो better physical properties, better physical property पे निर्भर करता है बीडी। उसके बाद आता है recently, recently formed soil order, मतलब कि जो सॉइल का आर्डर है वो रिसेंटली कौन सा है, एंटी सॉइल। एंटी सॉइल में क्या होता है कि ये सॉइल का आर्डर है। उसके बाद पीपीएम परसेंटेज दस हज़ार पर पीपीएम इक्वल टू दस हज़ार जो बराबर होता है वो कितने पीपीएम के बराबर होता है, zero point zero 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 one percent के बराबर होता है। उसके बाद अगला आता है red soil are found in, मतलब जो लाल मृदा होती है वो भारत के किस राज्य में पाई जाती है अधिकतर, तो आप बता सकते हो तमिलनाडु में पाई जाती है। उसके बाद आता है soil pH measure, soil pH measures active acidity of the soil, मतलब जो मृदा का पीएच होता है वो क्या प्रेजेंट करता है, एसिडिटी प्रेजेंट करता है, कितनी एसिडिक सॉइल है इस चीज़ को वो प्रेजेंट करता है। उसके बाद आता है the elements require for seed formation, मतलब कौन सा तत्व रिक्वायर मीन्स आवश्यक होता है सीड फॉर्मेशन के लिए, तो फास्फोरस रिक्वायर होता है, आवश्यक होता है। उसके बाद आता है oxidation means addition, oxidation means addition of oxygen और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब ऑक्सीडेशन में क्या होता है, जुड़ते और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को जोड़ना और उसका लॉस होना, ये ऑक्सीडेशन प्रोसेस में होता है।
उसके बाद आता है रिडक्शन मीन्स क्या होता है, addition of H two hydrogen gas का रिमूव होना और ऑक्सीजन गैस का इलेक्ट्रॉन के रूप में आना लेना। ऑक्सीजन को रिमूव करता है और गेन मीन्स लेता है क्या, ऑक्सीजन को। उसके बाद आता है अगला point, on the number of, on the number basis population of microbes in normal soil. मतलब जो किसकी संख्या सबसे ज़्यादा नॉर्मल सॉइल में उपस्थित होती है, छोटे जो सूक्ष्म ऑर्गेनिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं या छोटे-छोटे कीड़े होते हैं जो मिट्टी को उसकी पोषकता बनाए रखते हैं, तो उसमें सबसे पहले क्या है, उसका नंबर क्या है, तो आप बता सकते हो बैक्टीरिया है। उसके बाद में एक्टिनोमाइसिटीज है, उसके बाद में फंजाई है। तो ये सभी चीज़ें होती हैं सॉइल में डे पर डे, या उसमें इस हिसाब से वो पाई जाते हैं। उसके बाद में जो आता है, देखो सबसे पहले सॉइल में बैक्टीरिया, उसके बाद एक्टी एक्टिनोमाइसिटीज, उसके बाद फंजाई होता है। ये सभी पाई जाते हैं मृदा में। तो ये पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा और उससे कम, फिर उससे कम क्या होता है। तो इस प्रकार से हमने आपको बताया। उसके बाद आता है फर्स्ट एंटीबायोटिक, पेनिसिलिन जो होती है पहले एंटीबायोटिक है, was discovered by Alexander Fleming उन्नीस सौ उनतीस में। इन्होंने क्या बताया था, पहली एंटीबायोटिक जो खोज की गई थी वो किसने खोज की थी, अलेक्जेंड्रम, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोज की थी और उन्नीस सौ उनतीस में इसकी खोज हुई थी। उसके बाद आता है if, if gametic, if gamete is fertile but seed is not product, not produce due to self incompatibility. इसमें क्या होता है, if gamete, जो गैमेट बनता है सीड में फॉर्मेशन के लिए फर्टाइल होता है, वो सीड क्या होता है, गैमेट जो बनता है वो फर्टाइल तो होता है, पर क्या होता है, ये प्रोडक्ट ड्यू टू, मतलब ये क्या नहीं रिलीज करता है, प्रोड्यूस करता है, उत्पन्न करता है, तो ये सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी को नहीं इंक्रीज करता है। मतलब ये होता है कि इसमें जो है ये गैमेट तो होता है, फर्टाइल होता है, पर ये क्या होता है, अपने आप में पूरी की पूरी प्रोसेसिंग कंप्लीट नहीं कर पाता है फल देने की। उसके बाद आता है oldest methods of breeding.
for improving variety is selection. मतलब जो पुराना मेथड्स है ब्रीडिंग का, तो वो उसमें सबसे पहले जो वैरायटी को इम्प्रूव किया जाता है तो किस मेथड से, तो उसका सिलेक्शन किया जाता है। उसके बाद आता है zinc deficiency is produced in calcareous soil, मतलब कैलकेरियस सॉइल जो होती है वहाँ पे जिंक की कमी होती है। तो किस सॉइल में जिंक की कमी होती तो आप बता सकते हो कैलकेरियस सॉइल में। In weed infested fund, in weed infested pond in high fishes are suddenly death become oxygen deficiency. इसमें क्या होता है, जो खरपतवार होते हैं वो तालाब में और मछली ये सडनली अगर मर जाते हैं तो उसमें क्या हो जाता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। उसके बाद अगला पॉइंट है due to water logging the availability of which nutrient is increased in rice field is magnesium. इसमें क्या होता है कि ड्यू टू वाटर लॉगिंग मतलब ये जलभराव वाली जो वो है, जलभराव वाली दिक्कत होती है मृदा में, उसमें न्यूट्रिएंट जो होता है, तत्व होता है, वो कौन सा बढ़ने लगता है राइस की फील्ड में, तो मैग्नीशियम बढ़ता है, इंक्रीज्ड होता है। उसके बाद आता है हमारा अगला पॉइंट कि light receptor pigment in animal, मतलब कि लाइट रिसेप्टर, लाइट को रिसीव करने वाला पिगमेंट जो होता है जानवर में वो मेलेनिन होता है, मेलेनिन होता है। उसके बाद आता है in lac, in lac production which country has monopoly, India होती है। इसका क्या होता है, India. Skill developments improve skill through methods D demonstration, मतलब जो स्किल डेवलपमेंट्स के लिए कौन सा मेथड्स रहता है तो वो डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड्स रहता है। उसके बाद आता है पोरोसिटी। पोरोसिटी क्या होता है, हंड्रेड बल्क डेंसिटी या पार्टिकल डेंसिटी इंटू हंड्रेड। तो पोरोसिटी का अगर बात की जाए तो पोरोसिटी बटे पोरोसिटी में क्या होता है, सौ माइनस बल्क डेंसिटी और बटे क्या होता है, बटे सौ होता है। ये इसका सूत्र होता है पोरोसिटी का। उसके बाद आता है बल्क डेंसिटी। बल्क डेंसिटी में क्या होता है, sub soil of higher as compared, compared to surface soil. Bulk density में सब सॉइल ज़्यादा होती है और कंपेयर किससे किया जाता है, सरफेस सॉइल से।
उसके बाद अगला पॉइंट आता है हमारा active acidity. Active acidity is the presence hydrogen and aluminium in the soil solution. Active acidity में क्या प्रेजेंस होता है? हाइड्रोजन होता है और एल्युमिनियम प्रेजेंस होते हैं। उसके बाद आता है अगला soil texture. Soil texture is an इनहेन, क्या लिखा? Soil texture is an inheri inherent property of soil in can not be changed. जन्मजात जो दिक्कत होती है जन्मजात सॉइल टेक्सचर में, उसमें क्या होता है? पोरो property of soil can not be change. उसमें जो सॉइल की प्रॉपर्टी होती है वो चेंज नहीं होती है, जन्मजात चलती है। उसके बाद आता है provisional, provisional, provision of adequate drainage is the basic principle in reclamation of saline and alkaline soil. इसमें क्या होता है, जो प्रोविजनल होती है, एडेक्वेट होती है, ड्रेनेज होता है, उसके बेसिक में सुधार करने का सिद्धांत जो रहता है वो क्या होता है, सैलाइन और एल्कलाइन सॉइल में ही उसको सुधार किया जा सकता है। उसके बाद आता है alluvial soil, most recently formed soil. Alluvial जो सॉइल होती है वो रिसेंटली क्या होती है, फॉर्मेड के फॉर्म में उसको सुधारा जा सकता है। उसके बाद आता है red soil are best suitable for agriculture, मतलब कि जो कृषि के लिए लाल मृदा होती है वो बेस्ट होती है और ये कृषि के लिए बहुत ही उपयुक्त मृदा मानी जाती है। इसलिए रेड सॉइल आपको बता दें कि प्रेजेंट्स कहाँ होती है, तमिलनाडु में। तो रेड सॉइल, रेड सॉइल जो है उपस्थित तमिलनाडु में है और बेस्ट सूटेबल फॉर एग्रीकल्चर के लिए यही बेस्ट होती है। तो बाकी मृदाएँ होती हैं पर इतना ज़्यादा बेस्ट नहीं होती हैं। एक कृषि वैज्ञानिकों ने अपना अनुमान लगा के बताया है जो लाल मृदा होती है वो कृषि के लिए बहुत ही अच्छी होती है, तो इसीलिए उनको ये बताया गया है। तो इस प्रकार से जो, जो भी था वो कंप्लीट हो जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक चैनल पे आप बने रहिए और नई जानकारी कल दे देंगे। आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट्स में ज़रूर लिखें। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।